अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप सभी लोग खैर आफियत से होंगे। सो नाजरीन, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको शिहाब भाई की एकदम करंट लोकेशन बताऊंगा। शिहाब भाई कहां तक पहुंच चुके हैं और अभी कहां पर है, शिहाब भाई की लाइव लोकेशन क्या है, और साथ में नाजरीन शिहाब भाई को पाकिस्तान पहुंचने में कितना टाइम लग सकता है, कितना वक्त लग सकता है। और साथ में नाजरीन मैं आपको एक ऐसी वीडियो क्लिप दिखाऊंगा जिसको देख के यकीन मानेगा आपके पाँव के नीचे की ज़मीन खिसक जाएगी। आपने इससे पहले ये वाली वीडियो क्लिप नहीं देखी होगी जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। इसलिए नाजरीन आपको वीडियो से चिपक के बैठना है, वीडियो को ज़रा सी भी स्किप नहीं करनी। अगर आप बीच में स्किप करके जाओगे, वीडियो को बीच में छोड़ के जाओगे, फिर आपको शिहाब भाई की करंट लोकेशन का कुछ मालूम नहीं हो पाएगा। और साथ में जो मैं आपको वीडियो क्लिप दिखाने जा रहा हूं, आप ये वाली वीडियो क्लिप को मिस कर जाओगे। इसलिए नाजरीन आपको वीडियो को पूरा देखना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, वीडियो क्लिप दिखाने से पहले आपसे छोटी सी दरख्वास्त है, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लेना। और साथ में ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर, फेसबुक ग्रुप के अंदर, जो भी ग्रुप आपके पास अवेलेबल है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दो। जिन लोगों तक फेक न्यूज़ पहुंची है उन लोगों तक आपके माध्यम से सच्चाई पहुंच जाएगी। चलिए नाजरीन वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स गो। सो नाजरीन सबसे पहले बात कर लें शिहाब भाई की एकदम करंट लोकेशन के बारे में। शिहाब भाई कहां तक पहुंच चुके हैं और अभी कहां पर है शिहाब भाई की लाइव लोकेशन। इसके बाद मैं आपको वो वीडियो क्लिप दिखाऊंगा जिसको देख के आप भी चौंक जाओगे, दिल को थाम के बैठेगा, डरिएगा बिल्कुल भी नहीं। शिहाब भाई की करंट लोकेशन बताई जा रही है पंजाब की। अभी शिहाब भाई पंजाब के अंदर है। बाकी आपसे भी जानते हैं जहां भी शिहाब भाई जाते हैं, चाहे वो राजस्थान हो या पंजाब हो, हज़ारों की तादाद में, लाखों की तादाद में शिहाब भाई की मोहब्बत में लोग इकट्ठा हो जाते हैं शिहाब भाई से मुलाकात करने के लिए। और साथ में सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ निकल के ये आ रही है, शिहाब भाई एक से दो दिन के अंदर शिहाब भाई पाकिस्तान के अंदर एंट्री कर जाएंगे, भारत को अलविदा कह देंगे। नाजरीन जब शिहाब भाई पाकिस्तान के अंदर एंट्री करेंगे तो देखना बाकी होगा किस तरह से पाकिस्तान के लोग शिहाब भाई का वेलकम करते हैं। जिस तरह से इंडिया के अंदर शिहाब भाई का वेलकम हुआ, क्या इसी तरह से शिहाब भाई का पाकिस्तान के अंदर वेलकम हुआ? देखना बाकी होगा कि किस तरह से शिहाब भाई का वेलकम किया जाता है पाकिस्तान के अंदर। और साथ में नाजरीन बताया ये भी जा रहा है कि जब शिहाब भाई पाकिस्तान पहुंचेंगे तो पाकिस्तान के जितने भी बड़े पॉलिटिकल लीडर हैं और साथ में जितने बड़े मौलाना हैं वो सभी पाकिस्तान के वाघा बॉर्डर पे मौजूद होंगे शिहाब भाई का वेलकम करने के लिए। साथ में नाजरीन शिहाब भाई के लिए ज़्यादा से ज़्यादा दुआ करनी है, किसी भी तरह की शिहाब भाई के रास्ते में सफ़र में तकलीफ़ का सामना ना करना पड़े, क्योंकि सफ़र काफ़ी लंबा है। इंडिया से पैदल चल के सऊदी अरब जाना, मक्का मदीना जाना, हर चीज़ की फैसिलिटी होते हुए भी, हवाई जहाज़ की फैसिलिटी और भी साधन है, लेकिन अपने अल्लाह को राज़ी करने के लिए शिहाब भाई इंडिया से पैदल चल के सऊदी अरब, मक्का मदीना जा रहे हैं। और साथ में नाज़रीन शिहाब भाई डेली कम से कम 25 से 30 किलोमीटर डेली पर डे चलते हैं। आपका सुनना मेरा कहना आसान हो सकता है, लेकिन जो बंदा इतने लंबे सफ़र पर निकला है तो अल्लाह भी उस बंदे की गैब की से मदद फरमाता है। चलिए नाज़रीन मैं वीडियो को यहीं एंड करूँगा। दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।